डियर स्टूडेंट्स, जब हम बात करते हैं इफ़ेक्ट ऑफ ओवर पॉपुलेशन की, बहुत से ऐसे इफ़ेक्ट हैं जिससे हम आम ज़िंदगी में भी वाकिफ़ होते हैं। हमें पता है कि ज़्यादा आबादी से गुर्बत आएगी, जहालत बढ़ेगी, बेरोज़गारी बढ़ेगी, क्राइम रेट जो है वो आपका बढ़ेगा, सोशल इंस्टीट्यूशंस आपके जो है मसाइल का शिकार होंगे, इकोनॉमिक इंस्टीट्यूशन मसाइल का शिकार होंगे। एक ऐसी चीज़ है जो एक लेमैन से लेकर बहुत पढ़े लिखे लोग भी अभी तक जिनके पास अवेयरनेस है वो बहुत ज़्यादा इससे वाकिफ़ नहीं है। What danger we are giving to the environment of this planet earth due to the over population. हम किस ख़तरनाक हद तक नुकसान पहुंचा रहे हैं अपने माहौल को because of the over population. देखा जाए तो अल्लाह ताला ने ये ज़मीन जो बनाई है, ये मुख्तलिफ़ किस्म के हमें अपनी इस ज़मीन के अंदर मुख्तलिफ़ फ़ीचर्स नज़र आते हैं। We see the plain land, we see the deserts, we see the hilly areas, we see rivers, we see forest, we see mountains. और इसी तरह से एक हमें मुख्तलिफ़ किस्म के एक खूबसूरत जो फीचर्स हैं वो हमें नज़र आते हैं। इंसान की आबादी जब बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है तो वो ऐसी जगह पे भी बसने पे मजबूर कह लीजिए हो जाता है, या ऐसी जगह पे भी जाके बस जाता है जहाँ उसे नहीं बसना चाहिए, because वहाँ पे इंसान का होना हमारे इन्वायरमेंट को बुरी तरह से डैमेज करता है। ये एक मिसाल आपके सामने है, किस तरह से हम पोल्यूट कर रहे हैं अपने वाटर रिसोर्सेज को। ये आपको बहुत ज़्यादा एक नज़र आ रहा है, the pile of garbage over there. और किस तरह से आप देखें कि ये खूबसूरत पानी है, ये यकीनन बहता पानी है, ये साफ़ पानी है। और स्टूडेंट्स, मैं आपको एक बात बता दूं, scarcity of the fresh drinking water दुनिया का एक बहुत बड़ा मसला है। आने वाले दिनों में कहा जाता है कि दुनिया में अब जो जंगें होगी आने वाले सदियों में, आने वाले कुछ डेकेड्स के अंदर, अब जिस चीज़ पे ममालिक आपस में लड़ेंगे वो एक दूसरे की फूड रिसोर्सेज और वाटर रिसोर्सेज पे कब्ज़ा करने के लिए लड़ेंगे, because अब हमारी प्लानट अर्थ ने हमें एक पॉपुलेशन और पॉपुलेशन की जो इंतहा की वजह से जो पोल्यूशन हुई है, जो ज़मीन के साथ हुआ है, हम ज़ेर ज़मीन पानी कई फुट नीचे जो है वो जा चुका है। ये मसाइल अब इस दुनिया को आगे बहुत दरपेश होंगे। रैपिड पॉपुलेशन की जो ग्रोथ है, it leads to the environmental change. Rapid population growth, it has swelled the rank of the unemployed men and women at the unalarming rate. Due to this large number of people, जब आपके पास अनएम्प्लॉयमेंट होगी तो आप बड़े शहरों को समटाइम ये भी होता है कि आप because you can not earn there, तो आप ऐसे सेंसिटिव एरियाज में भी जाके रहने पर मजबूर हो जाते हैं जहाँ पे हमें नहीं जाना चाहिए, जो कि इकोलॉजिकली सेंसिटिव होते हैं। We try to human beings अपनी सेटलमेंट्स कर लेते हैं हिल स्टेशन और ट्रॉपिकल फॉरेस्ट में, और यहाँ से हम दरख्त काट के पानी को गंदा करके हम एक ओवरऑल एनवायरनमेंट को शदीद तरह से नुकसान जो है वो पहुँचाते हैं।
इसी it also lead to the cutting of the forest for the cultivation leading to the several environmental change. इंसान अपनी बस्तियाँ बसाने के लिए दरख्तों को काटता है और वहाँ पे अपनी रिहायशी आबादियाँ जब करता है। एक दरख्त का कटना, जहाँ कि हम हज़ारों की तादाद में दरख्त काटते हैं, एक दरख्त का कटना किस बुरी तरह से आपके इन्वायरमेंट को इफ़ेक्ट करता है। हम बचपन से पढ़े हैं, मुझे इसमें डिटेल में जाने की ज़रूरत शायद नहीं है कि दरख्तों के क्या फ़वाइद। अल्लाह ताला की एक ऐसी कुदरत है जो कि खुराक, लकड़ी का जो एक वुड का एक निज़ाम से लेकर परिंदों की आमाजगाह से लेकर बारिश का जो सबब बनती हैं, जो कि सैलाब को रोकते हैं, दरख्त सैलाब को रोकती है, बहुत सी अल्लाह ताला की कुदरत है। और जब हम कुदरत के ख़िलाफ़ जाते हैं वो हमारे इन्वायरमेंट पे बहुत बुरा असर आती है। एक सिर्फ बारिश का ना होना किस तरह से ड्रॉट और ए, को लेकर आ रहा है, ज़मीनों को जो है वो बंजर कर रहा है। और जहाँ हम थोड़ी देर पहले स्कारसिटी ऑफ फूड की बात कर रहे थे, तो इसी वजूहात की बिना पर scarcity of food, shortage of water, इन तमाम वजूहात की वजह से हमें नज़र आएगा। जब बारिश ही नहीं होगी और बारिश का ना होना, दरख्तों की कटाई एक बहुत बड़ी रीज़न है। बिसाइड ऑल दिस, इसके अलावा the increasing population lead to the migration of large number of people to urban areas with industrialization. इसका एक और इफेक्ट ये भी होता है कि जो रूरल एरियाज़ के जो लोग होते हैं, इतनी ज़्यादा ह्यूज पॉपुलेशन है बिकॉज रूरल एरियाज़ में ऑलरेडी लैक ऑफ फैसिलिटीज़ जो है वो होती हैं, स्कारसिटी ऑफ फैसिलिटीज़ वहाँ पे होती हैं, तो वो बहुत से लोग माइग्रेशन करते हैं from rural area to urban area और इंडस्ट्रियलाइज्ड जगहों पे, इंडस्ट्रियलाइज सिटीज़ की तरफ जाने की कोशिश करते हैं। इसका भी एक अपना इन्वायरमेंट पे नतीजा निकलता है। इससे जो आपके बड़े शहर हैं वो बुरी तरह से पोल्यूटेड होते हैं, वहाँ पे एयर पोल्यूशन आती है, वहाँ पे वाटर पोल्यूशन आती है और वहाँ पे ऐसे बहुत से मसाइल आते हैं जो हमारे इन्वायरमेंट को बुरी तरह से इफेक्ट कर रहे हैं। डियर स्टूडेंट्स, ये जो आपके इन्वायरमेंट के इफेक्ट है, आप सिर्फ एक, हम सिर्फ एक फैक्टर को अगर उठा लें कि एयर पोल्यूशन क्या करती है हमारे दिमाग के साथ, हमारी समात के साथ, तो you will be surprise to know अगर हम सिर्फ वाटर पोल्यूशन की बात कर लें, हेपेटाइटिस से लेकर कौन सी ऐसी बीमारी नहीं है which are very dangerous, cancer, कौन सी ऐसी बीमारी नहीं है जो सिर्फ एक पोल्यूटेड वाटर जो ना सिर्फ हम पी रहे हैं, हमारी आबादियाँ इतनी ज़्यादा हैं, we do not have a system, और वो हमारी फसलों को भी जा रहा है। तो ये तमाम एक इतना बड़ा एक प्रॉब्लम्स का जिसे कह लीजिए कि हम एक खोलते हैं, एक दरवाज़ा खोलते हैं जो हमें नज़र नहीं आता, ये तमाम रीज़न्स हैं पॉपुलेशंस के ज़्यादा होने की और ये वो ये वो तमाम इफ़ेक्ट हैं जो हमारी पॉपुलेशन पे हमें नज़र आ रहे हैं। इंसान ने तरक्की कर ली, इंसान ने अपनी तरक्की के लिए अपनी ज़िंदगी को आसान बनाने के लिए इंडस्ट्रीज डेवलप की। ये है इंडस्ट्रीज़ का नतीजा। ये जो आपको धुआं जाता हुआ नज़र आ रहा है, ये कितनी पॉइजनस गैसेस को जो है वो निकाल रहा है और ये हमारी फ़िज़ा में जा रहा है, वही फ़िज़ा हम इनहेल कर रहे हैं। हमारी फ़िज़ा के अंदर कार्बन डाइऑक्साइड जैसे जो एलिमेंट्स हैं वो बहुत ज़्यादा हो गए हैं, ऑक्सीजन हमारे यहाँ कम हो गई है, लंग्स के कैंसर और फेफड़ों की बीमारियाँ। यही वजह है कि ऐसे ममालिक जहाँ पे पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है, दे आर ओवर पोल्यूटेड, वहाँ पे आपकी फ़िज़ा पोल्यूटेड है, आपका पानी पोल्यूटेड है। एवरेज एज लाइफ एक्सपेक्टेंसी ऐसे ममालिक में आपको बहुत कम जो बहुत कम नज़र आएगी और वहाँ की एक एवरेज औसतन वहाँ के लोग जो है वो बड़ा कम जिएंगे। तो ये एक बहुत बड़ा रीज़न है। इसके अलावा हम लोग अपनी खुराक की कमी को पूरा करने के लिए एक और काम क्या करेंगे, बिकॉज़ एनवायरनमेंट के साथ हम खेलेंगे। हम जो सेमी एरिड एरियाज है, जो सेमी बंजर एरिया है, तो जो मुकम्मल तौर पे काश्त कर, उसको भी हम काश्त करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि हमने बाकी जगह पे तो काश्त कर ली और खुराक की हम नीड्स को पूरा नहीं कर पा रहे। ये लीड करेगा डिसर्टिफिकेशन की तरफ, ये मज़ीद ज़मीन को ड्राई करेगा, बंजर करेगा ओवर लॉन्ग रन अगर हम इसे ऐसे करेंगे, और एक वक्त आएगा कि हमारी ज़मीन हमें खुराक भी देना जो है वो बंद हो जाएगी। ओजोन लेयर का ख़त्म होना, पॉइजनस गैसेस का हवा में होना, मौसमों की शिद्दतें, ये तमाम वो एनवायरमेंटल फैक्टर हैं जो हमारी आबादियों की ही ज़्यादा होने की वजह से हमें नज़र आए, या दुनिया में शदीद गर्मी नज़र आएगी या दुनिया में शदीद सर्दी जो है वो हमें नज़र आएगी। समंदरों के जो सतह है वो बढ़ रही है, the rise of the increase in the level of the sea, it is going to leave grave consequences. और दुनिया के बहुत से शहर हमें पानी के अंदर जो इस पर रिसर्चेज हैं कि दुनिया के बहुत से जैसे इसमें एक एम्स्टर्डम शहर भी है यूरोप का, और ये आपके कुछ ऐसे जज़ायर हैं, आपका मालदीव्स जो है जजीरा है, कहा जाता है कि पानी के अंदर डूब जाएगा बिकॉज हमारे जो हीट की एक तेज़ी से इतनी ज़्यादा गर्मी की हिद्दतें बढ़ी हैं कि समंदर का जो लेवल है वो राइज़ हो रहा है। इसी तरह से बंजर ज़मीनें होंगी या ड्रॉट और फेमिन, ये तमाम उन चीज़ों की तरफ इंसान वापस चला जाएगा जिसमें कुछ सदियाँ पहले इंसान को हमें सामना करना पड़ा था जब आबादी ज़्यादा नहीं थी और इंसान किसी ना किसी तरह से इससे कॉम्बैट करता था। लेकिन अब आबादी इनको इसकी रीज़न बन रही है, ये चीज़ें नेचुरल नहीं रह गई हुई, मैन मेड प्रॉब्लम्स जो हैं इस दुनिया को इसको सामना करना पड़ा है। तो environmental factor is one of the biggest effect जो कि ओवर पॉपुलेशन इस दुनिया के ऊपर छोड़ रही है।